नमस्कार दोस्तों, आज का ये हमारा वीडियो है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं द Gazette of India, Bharat का राजपत्र, that was published on 18th November 2021। अभी कुछ दिनों पहले ये Gazette notification आया है जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें नेशनल मेडिकल कमीशन के द्वारा लिखी गई है, आ, जिसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे पॉइंट्स हैं ऐसे तो डिस्कस करने के लिए, लेकिन we will talk only the important points. जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वही हम डिस्कस करेंगे। uh, सबसे पहले uh, पेज नंबर फोर, अगर इस Gazette notification को हम देखें तो सबसे पहले पेज नंबर फोर पे ये जो नेशनल मेडिकल कमीशन का जो गजट है इसको हम क्या कहेंगे। So this regulation may be called the National Medical Commission Foreign Medical Graduate Licentiate Regulation 2021, यानी 2021 का यह रेगुलेशन है by of the National Medical Commission, right. इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं और जो इंपॉर्टेंट भी है। पॉइंट नंबर थ्री में लिखा है, no foreign medical graduate shall practice medicine in India unless he is granted permanent registration in accordance with the provisions of this regulation. कहने का मतलब है सिंपल शब्दों में कि कोई भी foreign medical graduates student practice करने की अनुमति उसको इंडिया में तभी मिलेगी जब यह इस रेगुलेशन के आधार पर permanent registration national medical commission के द्वारा प्राप्त करता है, राइट। पॉइंट नंबर फोर, चौथे पेज में अगर हम पॉइंट नंबर फोर की बात करें तो ए पॉइंट है undergone a course leading to foreign medical degree with minimum duration of 54 months. बहुत ही क्लियर शब्दों में ये लिखा है कि आपकी जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट की डिग्री है वो कम से कम चौवन महीने की होनी चाहिए, यानी कि अगर हम सालों में बात करें तो साढ़े चार साल का, फोर एंड हाफ मंथ्स की ड्यूरेशन होनी चाहिए, जो कि हमारे इंडिया में इतनी ड्यूरेशन का जो है वो MBBS प्रोग्राम है, राइट। सो बिल्कुल क्लियर शब्दों में लिखा है और ये भी क्लियर किया है कि MBBS की डिग्री, यानी कि आपकी जो डिग्री मिलती है उसका ड्यूरेशन कम से कम चौवन मंथ्स का अगर नहीं होगा तो नेशनल मेडिकल कमीशन इस डिग्री को वैलिडेट नहीं करेगी, राइट। दूसरा पॉइंट फोर में दूसरा पॉइंट अगर मैं पढ़ूं, undergone an internship for a minimum duration of 12 months in the same foreign medical institution. इसका मतलब जिस भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से आप अपनी डिग्री ले रहे हैं उसी यूनिवर्सिटी से आपको कम से कम 12 मंथ्स का इंटर्नशिप करना पड़ेगा, यानी कि आपके पास उस डिग्री के साथ में एक सर्टिफिकेट भी होगा जिसमें ये क्लियरली मेंशन हो कि आपने 12 मंथ्स का इंटर्नशिप भी इसमें किया हुआ है, तभी आपकी डिग्री वैलिडेट होगी। तीसरा पॉइंट, फोर्थ का तीसरी पॉइंट की अगर हम बात करें, received a foreign medical degree with medium of instruction in English. कहने का मतलब है जो बाइलिंगुअल प्रोग्राम के जो कॉलेजेस हैं उसको भी नेशनल मेडिकल कमीशन ने वैलिडेट करने से मना कर दिया है कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो इंग्लिश ही होना चाहिए, यानी कि बाइलिंगुअल अगर कोई, अ, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है that will not be accepted any more, right. Now इसके बाद एक दो पॉइंट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं पॉइंट नंबर सी पे आना चाहता हूँ। फोर, फोर में point number C, undergone supervised internship in India for a minimum term of 12 months after applying for the same of the commission. यानी इस नेशनल मेडिकल कमीशन में जब अप्लाई करेंगे उसके बाद 12 महीने का जो रोटेटरी इंटर्नशिप हम इंडिया में करते हैं वो मैंडेटरी है। यह भी एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ कंट्रियों में पहले क्या होता था, वहाँ की जो इंटर्नशिप होती है उसी को वैलिडेट करके और इंडिया में नहीं करना पड़ता था। लेकिन अब उन्होंने कहा, क्या कहा है कि वहाँ तो करना ही करना होगा, प्लस इंडिया में भी आके करना होगा। यानी इंटर्नशिप से अब हमें छुटकारा नहीं मिलने वाला है, हमें डिग्री भी लेनी पड़ेगी, वहाँ से इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट भी लेना पड़ेगा और हमें 12 महीने का इंटर्नशिप इंडिया में भी करना पड़ेगा। दैट इज मैंडेटरी, यह जरूरी है, right. Now has cleared, point number D, has cleared the national exit test or such other mandated test or test conducted by the commission. यानी इस कमीशन में जो भी जैसे एग्जिट टेस्ट के टाइम टू टाइम जो भी टेस्ट आते रहेंगे वो टेस्ट नेशनल मेडिकल कमीशन द्वारा कंडक्टेड होगी, ये लिखा है, यस। अब हम आते हैं शेड्यूल 1, जो आखिरी पेज है Gazette notification का, that is page number 5, and उसमें शेड्यूल 1 में पहला ए पॉइंट मैं पढ़ने जा रहा हूं। Any person who pursue the foreign medical degree should have undergone a course of theory, practical and clinical training program which is equivalent to Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery of India. कहने का मतलब है कि इंडिया में जो MBBS यानी MBBS की जो डिग्री हमें मिलती है उसमें हमारा थ्योरी भी मैंडेट-, मैंडेटरी है, प्रैक्टिकल भी मैंडेटरी है और जो क्लिनिकल प्रोग्राम होता है, रोटेशन प्रोग्राम, वो भी मैंडेटरी है। तो यही चीज़ आपके फॉरेन मेडिकल जिस भी, अ, यूनिवर्सिटी से आप पढ़ के आ रहे हैं वहाँ पे भी ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। अगर आपका थ्योरी है, प्रैक्टिकल है और क्लिनिकल प्रोग्राम कहीं पे अवेलेबिलिटी नहीं है या उस यूनिवर्सिटी के द्वारा नहीं कराया जाता है तो that also will be not accepted by the National Medical Commission.
राइट। अब पॉइंट नंबर बी में आते हैं, उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स लिखे हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स मैंडेटरी है आपको अकॉर्डिंग टू द NMC, जिसमें बहुत सारे जनरल मेडिसिन सेक्रेटरी, ये तो पहले भी था तो इसकी हम बात नहीं करेंगे। लास्ट के दो और पैराग्राफ हैं, that is important, this paragraph is important, वो मैं पढ़ने जा रहा हूं। द इंटायर कोर्स यानी schedule 1 point number 3, location of medical college और institution and administration of the course of training. So the entire course, training and internship और clerkship shall be done outside in India in the same foreign medical institution throughout the course of study, and no part of medical training and internship shall be done in India or in any other country than, uh, from where the primary medical qualification is obtained. इसका क्या मतलब हुआ? अगर हम, uh, सरल भाषा में इसको समझने की कोशिश करें तो इसमें ये लिखा है कि जो पूरा MBBS प्रोग्राम का जो ड्यूरेशन होगा इंक्लूडिंग द इंटर्नशिप, सपोज किसी कंट्री में 5 ईयर MBBS प्रोग्राम है, किसी कंट्री में 6 ईयर MBBS प्रोग्राम है, व्हाटएवर, तो वो सारा MBBS program with including internship, internship के साथ वो सारी चीज किस उसी फॉरेन मेडिकल उसी कंट्री में होना चाहिए या फिर उसी यूनिवर्सिटी में होना चाहिए, ना कि उसका कुछ पार्ट उस कंट्री में हो कुछ पार्ट इंडिया में हो। ये बिल्कुल क्लियर शब्दों में लिखा है, इसीलिए इस चीज़ को बहुत ध्यान में आप रखें कि the entire MBBS programme with internship shall be done only in particular those university जहां से, जहां पे आपने एडमिशन लिया है या जहां पे पढ़ाई कर रहे हैं। उसका कोई भी पार्ट किसी भी दूसरे जगह से करेंगे तो वह भी नेशनल मेडिकल कमीशन वैलिडेट नहीं करेगी, राइट। और चौथा पॉइंट जो सबसे आखिरी पैराग्राफ है, the total duration of the foreign medical graduation course shall be completed within 10 years from the date of joining of course. कहने का मतलब है कि आपकी जो जब भी जिस ईयर भी आपने एडमिशन लिया है किसी भी फॉरेन मेडिकल यूनिवर्सिटी में, तो आपकी जो अवधि है, द ड्यूरेशन आपका है, वो 10 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्योंकि कई बार होता है कि बच्चे फेल हो जाते हैं किसी सब्जेक्ट में या एक साल बैक लग जाता है, तो उसके बाद हमारा जो ड्यूरेशन है 6 साल की जगह 7 साल लगता है। लेकिन जो भी लगे फिर भी इनफ टाइम होता है, 10 ईयर्स इज इनफ टाइम, तो यह 10 सालों में पूरी होनी चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स, आ, मैंने डिस्कस किया है जो Gazette notification में 18 नवंबर को पब्लिश हुआ है। और आ, मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी लोग, जितने भी स्टूडेंट्स बाहर की कंट्रियों में एडमिशन ले रहे हैं या लेना चाहते हैं या फिर आप प्लान कर रहे हैं, तो definitely first you have to go through this gazette notification, then only you take admission, तभी एडमिशन ले, अदरवाइज आपको आने के बाद प्रॉब्लम हो सकती है। हमारा, अ, फ्यूचर का सवाल है, Right? So uh, without seeing the gazette notification, it is my personal advice, don't take admission in any university और इन एनी कंट्री, किसी भी कंट्री में एडमिशन ना लें। सो, आज हमने चर्चा की Gazette notification के बारे में। uh, अगले वीडियो में फिर किसी और uh, विषय पे हम चर्चा करने वाले हैं, है ना। और इसके अलावा भी कोई आ, आपकी इंक्वायरीज़ हो, कुछ पूछना हो तो नीचे दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं या फिर अपने मैसेज छोड़ सकते हैं, तो हम इस इस चीज़ को ज़रूर आपको रिप्लाई करेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको एक प्रॉपर और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आगे भी प्रोवाइड करता रहूं। So thank you very much.